नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel technical Abhishek Rajak में। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, कल यूपी बोर्ड 10वीं और 12वीं का रिजल्ट जो आउट हुआ है, इसमें काफ़ी छात्र उत्तीर्ण हुए हैं और काफ़ी छात्र फेल हो गए हैं। और मैं आपको बता दूं, काफ़ी छात्रों के रिजल्ट पर withheld लिखा हुआ नज़र आ रहा है। तो काफ़ी लोग यही सोच रहे हैं कि withheld का मतलब क्या है, उनका क्या होगा। तो चलिए जान लेते हैं withheld का मतलब क्या है और कितने छात्र फेल हुए हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ देख सकते हैं, हिंदुस्तान न्यूज़पेपर का एक आर्टिकल है जिसमें बताया गया है UP Board Result 2021, जानिए कौन है हाई स्कूल और इंटरमीडिएट में फेल होने वाले छात्र। जैसे ही आप इसको देखेंगे तो आपको नीचे आना होगा और नीचे आने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं लिखा गया है यूपी बोर्ड के हाई स्कूल व इंटरमीडिएट छात्रों के परिणाम 31 जुलाई को जारी कर दिए गए हैं। हाई स्कूल में छात्रों का पास प्रतिशत बालकों से अधिक है, जबकि इंटर में बालिकाओं का प्रदर्शन लड़कों की तुलना में 0.93 फीसदी अधिक रहा है। यूपी बोर्ड के अनुसार हाई स्कूल में निन्यानवे निन्यानवे दशमलव बावन प्रतिशत और इंटरमीडिएट में सत्तावन दशमलव अठासी प्रतिशत छात्रों को सफलता मिली है। लेकिन सवाल यह है कि हाई स्कूल में आधा फीसदी से भी कम और इंटर में करीब दो फीसदी फेल होने वाले छात्र कौन हैं। तो आइए जानते हैं फेल होने वाले छात्रों के बारे में। तो सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हैं लिखा गया है, यूपी बोर्ड ने साफ किया है कि मूल्यांकन नीति में जिन छात्रों के पिछले परीक्षाओं के मार्क का योग न्यूनतम पासिंग मार्क से कम है लेकिन आंतरिक मूल्यांकन में पास हुए हैं, उन्हें बोर्ड ने उत्तीर्ण घोषित किया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये काफ़ी मेन बात है, जहाँ पे बताया गया जो यूपी बोर्ड का जो मूल्यांकन नीति था उसमें बताया गया था कि अगर पिछले कक्षाओं के आधार पर जिन छात्राओं का नंबर पासिंग मार्क से भी कम है लेकिन उन्होंने जो प्रैक्टिकल आंतरिक मूल्यांकन होता है उसे पास किया है तो उसे यूपी बोर्ड ने उत्तीर्ण घोषित किया है। लेकिन जिन छात्रों ने सिर्फ बोर्ड परीक्षा फॉर्म भरे हैं और प्री बोर्ड परीक्षाओं, अर्धवार्षिक परीक्षाओं व प्रैक्टिकल परीक्षाओं में अनुपस्थित रहे हैं या जिन छात्रों के प्रमाण पत्र गलत पाए गए हैं उन्हें असफल घोषित किया गया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं फेल वही छात्र हुए हैं जिन्होंने परीक्षा फॉर्म भरे थे लेकिन प्री बोर्ड परीक्षा नहीं दिया था, अर्धवार्षिक परीक्षा नहीं दिया था और प्रैक्टिकल परीक्षाओं में उपस्थित नहीं रहे थे और उनका अगर कोई प्रमाण पत्र गलत पाया गया है तो उन्हें फेल घोषित किया गया है, ऐसा यूपी बोर्ड द्वारा बताया जा रहा है। उसके बाद देख सकते हैं नीचे लिखा गया है ऐसे छात्रों में कुछ का रिजल्ट चेक करने पर withheld Show करेगा। तो ऐसे छात्र जो किसी कारणवश वार्षिक अर्धवार्षिक परीक्षा या प्री बोर्ड परीक्षा या प्रैक्टिकल एग्जाम में उपस्थित नहीं थे या उनके प्रमाण पत्र में कोई गलती पाई गई है तो उनका रिजल्ट चेक करने पर withheld नज़र आ रहा है।
Withheld उन अभ्यर्थियों को घोषित किया गया है जिनके अभिलेख प्रमाण पत्र में त्रुटि पाई गई है। तो मैं आपको बता दूं, अगर आपके भी रिजल्ट पर विथ हेल्ड लिखा हुआ नज़र आ रहा है तो ये आप मान के चलिए कि आपके प्रमाण पत्र में कोई त्रुटि पाई गई है, इसी के आधार पर आपको विथ हेल्ड लिखा गया है। उसके बाद देख सकते हैं उनके लिए एक सुझाव है, अंक सुधार करने के लिए मिलेगा मौका। अगर आपके भी रिजल्ट पे ऐसा कुछ लिखा हुआ है या आप फेल हो गए हैं तो आपको अंक सुधारने के लिए मौका मिलेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं लिखा गया है, बोर्ड के अनुसार वर्ष 2021 के लिए पंजीकृत छात्रों को अंक सुधार के लिए परीक्षा में बैठने का मौका दिया जाएगा। इसके लिए छात्र को बिना शुल्क दिए एक या एक से अधिक विषयों में आगामी बोर्ड परीक्षा में बैठने का मौका दिया जाएगा। ऐसे छात्रों का परीक्षा फल वर्ष 2021 ही माना जाएगा। तो इस तरीके से यही जानकारी थी कि विथ हेल्ड आपके रिजल्ट पर क्यों शो हो रहा है। तो अगर आपका भी शो हो रहा है तो आप देख लीजिए आपकी कोई गलती हुई होगी या आपने एग्ज़ाम नहीं दिया होगा या आपने कुछ प्रमाण पत्र गलत दिए होंगे, इस कारण आपका विथ हेल्ड शो कर रहा है। तो उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो मिलते हैं फिर एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।